Where are you now?
Good morning student and good morning my friends. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। हमारी वीडियो चैप्टर सेकंड्स की आ चुकी है। चैप्टर फर्स्ट की ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की जो वीडियो हमने डाली थी उसको आपने सभी ने बहुत सपोर्ट किया। हमारे सभी सब्सक्राइबर को एक बार फिर से धन्यवाद हमारा। ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहिए, हम भी आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेके आते रहेंगे। आज हम चैप्टर सेकंड की ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की वीडियो निकाल के लाए हैं, क्लास टेंथ। ठीक है बच्चों, जिन बच्चों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है बच्चों, देखो यदि द्विघात बहुपद मतलब द्विघात बहुपद क्यू एक्स दे रखा है एक्स की दो माइनस एक्स प्लस चार के शून्यक अल्फा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होगा। मतलब हमें अल्फा प्लस बीटा मतलब क्या निकालना है, शून्य का योग निकालना है। क्या निकालना है, योग। तो बेटा शून्य का योग का फॉर्मूला क्या होता है, मैं एक एक चीज आपको खुल के बताऊंगा, ध्यान से देख लेना। शून्य का योग पहला क्वेश्चन कर रहे हैं हम। शून्य का योग का फॉर्मूला क्या होता है, माइनस का बी अपॉन ए होता है, ठीक है। और शून्य का योग हम बोलते क्या है, अल्फा प्लस में बीटा, क्योंकि अल्फा और बीटा दो शून्य का है ना हमारा, तो यही तो निकालना है हमें, तो निकाल दीजिए। अब देखो एक द्विघात समीकरण होती है, द्विघात समीकरण क्या होती है बच्चों, ए एक्स की दो प्लस में बी एक्स प्लस में सी बराबर जीरो। तो हमारी इक्वेशन देखो क्या है, एक्स की दो माइनस एक्स प्लस में चार बराबर जीरो। तो एक्स की दो के आगे जो गुणा में होगा वो किसका मान होगा, एक का। तो कुछ नहीं है तो इसका मतलब एक है, ए एक है, बी कुछ नहीं है तो इसका मतलब माइनस एक है क्योंकि माइनस लग रहा है, सी कितना है चार है। तो बच्चों बता दीजिए माइनस बी अपॉन ए मतलब क्या करोगे, माइनस पहले से है, बी भी माइनस का है तो माइनस माइनस प्लस एक बटे एक मतलब एक, तो इसका आंसर क्या हो गया, एक हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलो आप। द्विघात बहुपदों की शून्यक की संख्या होती है, द्विघात बहुपद होता है तो उसमें शून्य की संख्या कितनी होती है, आपको पता है सर द्विघात बहुपद है तो शून्य की संख्या दो होगी। अगर त्रिघात बहुपद है तो शून्य की संख्या कितनी होगी, तीन। और अगर रैखिक समीकरण है तो बच्चों शून्य की संख्या कितनी होगी, एक। याद रखो, ठीक है, जितनी घात उतने शून्य, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, यदि बहुपद हमें दे रखा है पी एक्स बराबर में एक्स की दो माइनस दो एक्स प्लस पांच, तो कह रहा है के शून्यक ए और बी हैं। जैसे अब तक तो हमने क्या पढ़ा था, के शून्यक क्या मिलता था, अल्फा और बीटा, लेकिन अब की बार हमें ए और बी दे दिया, ठीक है। तो हमसे पूछा है ए बी का मान बताओ, तो इसका मतलब ए बी का मान मतलब आपसे पूछा है शून्यक का गुणनफल, मतलब प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। आपसे पूछा है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। लास्ट में मैं सभी को जो वर्ड हिंदी में यूज हुए हैं उन सभी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके बता दूंगा कि इसको क्या बोलते हैं, ताकि इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा भी इस वीडियो से आराम से पढ़ सकता है। तो इसको प्रोडक्ट ऑफ जीरोज को हम क्या बोलते हैं, शून्य का गुणनफल। क्या बोलते हैं, शून्य का गुणनफल बोलते हैं, ठीक है? तो ध्यान से देखो शून्य का गुणनफल क्या हो जाएगा आपके सामने, सी अपॉन ए होता है तो सी कितना है, पाँच है, ए कितना है, एक है, ठीक है? तो पाँच बटे एक मतलब कितना आंसर हो गया, पाँच। तो हमारा पाँच आंसर है ना, तो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड का फ़र्स्ट टाइप क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है? क्वेश्चन नंबर चार क्या दे रखा है आपको बच्चों, बहुपद दे रखा है x की दो माइनस चार एक्स प्लस एक के मूलों का योग निकालो। मूल किसे बोलते हैं बेटा, जीरोज को। किसे बोलते हैं, जीरोज को। इंग्लिश में मूलों को क्या बोलते हैं, जीरोज। मतलब हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है? तो आ जाइए, सबसे पहले आप क्या कहोगे, सर हम इसके फैक्टर क्या बनाएँ, क्योंकि लास्ट में देखो सर जी ये x की दो माइनस चार एक्स प्लस वन है, इसका मतलब x की दो के आगे जो मल्टीप्लाई में होता है वो किसका मान होता है, एक का। तो एक की वैल्यू यहाँ पे कितनी होगी, इसमें सॉरी इसमें मूलों का योग निकालना है, ठीक है? तो पहले मूल तो निकालें, मूल निकालने के बाद अपने आप योग निकलाएँगे, ठीक है? तो आप कैसे निकल के निकाल के लाओगे बच्चों, वो ध्यान से देखो। इसका एक की वैल्यू क्या है, आप ध्यान से देखो, ए की वैल्यू हमारे पास एक है, ठीक है? और बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू है एक्स के आगे, मतलब कोई बहुपद, मतलब कोई वेरिएबल फ़ंक्शन की पावर एक होती है, उसके आगे जो मल्टीप्लाई में होता है वो क्या होता है बेटा, बी होता है। तो बी की वैल्यू कितनी, माइनस चार है, ठीक है। सी की वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी, एक हो जाएगी, ठीक है। हमें क्या निकालना है, हमें शून्य का क्या निकालना है, योग निकालना है, मतलब मूल्यों का योग, ठीक है। तो शून्य का योग का फॉर्मूला आपको अच्छे से पता है क्या होता है। शून्य का योग का फॉर्मूला माइनस का बी अपॉन ए। तो बी है क्या, माइनस का पहले से है, ठीक है, और माइनस हमारा आगे निशान आएगा तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और ए की वैल्यू कितनी, एक, तो माइनस माइनस प्लस मतलब प्लस का चार बटे में एक, जिसको हम क्या बोलेंगे, चार फोर ही बोलेंगे। तो इसका हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों, फोर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फाइव है, त्रिघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप क्या होगा। बेटा द्विघात का व्यापक रूप क्या होता है, ए एक्स की दो प्लस में बी एक्स प्लस में सी, ये तो किसका होता है, द्विघात का होता है, याद कर लो इसको दिमाग में बैठा के, ठीक है। और बेटा रैखिक, <clears throat> एक रैखिक का होता है, जैसे द्विघात समीकरण बोलते हैं हम, रैखिक समीकरण बोलते हैं, रैखिक का होता है ए एक्स प्लस में बी वाई प्लस में सी बराबर जीरो, ये रैखिक का होता है, नोट कर लेना आप, ठीक है। वीडियो को पोस्ट करके सारी चीजें नोट कर लो, इंपोर्टेंट जो आपको लगती हैं। अब देखो त्रिघात का होता है ए एक्स की क्यूब प्लस में बी एक्स स्क्वेयर प्लस में सी एक्स प्लस में डी बराबर जीरो। तो आप ध्यान से देखो ऑप्शन में हमारे क्या है, है कहीं पे यहाँ पे ए एक्स की थ्री प्लस बी एक्स की दो plus C x plus D, हाँ option number C, option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यदि अल्फा बीटा द्विघात बहुपद एफ एक्स बराबर एक्स की दो माइनस में पांच एक्स प्लस सात के क्या हो, मूल हो, मतलब अल्फा और बीटा, ठीक है। तो हमें एक बटे अल्फा प्लस एक बटे बीटा का मान क्या होगा वो बताना है। तो देखो एक बटे अल्फा प्लस में एक बटे बीटा का मान बताना है, तो यहाँ से आप इसको कैसे लिख सकते हो, ध्यान से देखो बेटा, इन दोनों का यहाँ पे लघुत्तम कितना आ रहा है, अल्फा और बीटा। तो देखो बीटा इधर हो जाएगा और प्लस में अल्फ़ा इधर आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई मतलब हमने एलसीएम ले लिया जब, ठीक है। तो इसको कैसे लिख सकते हैं हम, अल्फ़ा प्लस में बीटा, मतलब ऊपर तो क्या है शून्य का योग है, शून्य का योग होता है ना अल्फ़ा प्लस बीटा, और नीचे क्या होता है शून्य का गुणनफल मतलब अल्फ़ा इंटू बीटा। तो आपको योग भी निकालना है और गुणनफल भी निकालना है और दोनों को रख देना है, आपका आंसर आ जाएगा, आपको ये निकालना था, ठीक है। तो देखो एक्स की दो के आगे जो गुणा में होता है वो किसका मान होता है, ए का मान होता है, ठीक है, कितना एक है। बी का कितना मान है, बी का है एक्स के आगे जो गुणा में होता है वो बी का माइनस पांच है, और सिक्का बचा वो सिक्का कितना है सात है, ठीक है। सारी वैल्यू हमें दे रखी है। अब देखो मुझे क्या करना है, शून्य का योग, शून्य का योग क्या होता है, मतलब अल्फा प्लस में बीटा कैसे निकालते हैं, माइनस का बी अपॉन ए। तो देखो माइनस का निशान होता है, बी हमें पहले से ही दे रखा है माइनस का पांच, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस का पांच, ठीक है। अपॉन में एक, एक तो एक ही होता है, मतलब शून्य का योग कितना आ गया पांच आ गया। ऐसे शून्य का क्या निकालना है, गुणनफल निकालना है। गुणनफल क्या होता है सी अपॉन ए। तो देखो गुणनफल जिसको हम बोलते हैं अल्फा मल्टीप्लाई बीटा, मतलब alpha into beta, C upon A, ये फॉर्मूला होता है इसका। सी कितना है सात है, ए कितना है एक है, तो सात बटे एक मतलब सात हो गया। तो देखो अल्फा प्लस बीटा का मान कितना आ गया पांच, और अल्फा बीटा का कितना आ गया सात, तो पांच बटे सात इसका क्या हो गया आंसर, तो मतलब ऑप्शन बी राइट है। द्विघात बहुपद छह एक्स की दो माइनस सात एक्स माइनस तीन के शून्यक होंगे, मतलब हमें किसके शून्यक निकालना है, छह एक्स की दो माइनस में सात एक्स माइनस का तीन बराबर जीरो, इसके क्या निकालना है शून्यक निकालना है, ठीक है। तो इसके शून्य कैसे निकालना है, देखो इसको हम क्या करते हैं पहले वाले को आखिरी से मल्टीप्लाई करते हैं, तो छह तिया अठारह, वो भी किसका माइनस का। तो हमें क्या करना है सात एक्स मतलब माइनस सात एक्स के ऐसे दो गुणनखंड करने हैं, मतलब ऐसे दो फैक्टर बनाने हैं जिनका गुणा करे तो अठारह आई और जिनका जोड़ करे तो कितना है माइनस सात आई। तो माइनस का नौ एक्स और प्लस का कितना हो गया दो एक्स, तो माइनस प्लस माइनस नौ दूनी अठारह, बिल्कुल सही है। और जोड़ेंगे तो सात एक्स आता है, वो भी किसका माइनस का। तो देखो बाकी पहले पहले ही नंबर क्या था छह एक्स की दो सेम है, माइनस का तीन पीछे का है वो भी सेम है, बराबर जीरो है। शुरू के दो में से कॉमन लेते हैं, लास्ट के दो में से कॉमन लेते हैं, भाई फैक्टर बना दिया ना तो ऐसे ही करते हैं, शुरू के दो में से लास्ट के दो में से। शुरू के दो में से देखो यहाँ पे छह आ रहा है, यहाँ पे नौ आ रहा है, इसका मतलब ये हम यहाँ से दोनों में से कॉमन ले सकते हैं तीन। यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे भी एक्स है, तो हमने एक्स कॉमन ले लिया हमने। अब देखो अंदर यहाँ पे कितना है छह है, तो तीन को कितने से गुणा करें छह आए दो से। एक्स की दो थी, एक एक्स बाहर ले लिया, एक एक्स तो बचेगा अंदर, माइनस माइनस नौ एक्स है, नौ एक्स को आप कैसे लिख सकते हो, यहाँ पे माइनस का कितना बचे ओनली तीन बचे, क्योंकि तीन तीन नौ एक्स वही आ जाएगा, ठीक है। प्लस में यहाँ से कुछ कॉमन नहीं है तो आप ऐसे लिख दो एज it is दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो। अब देखो एक तो पूरी संख्या ये है, एक पूरी संख्या ये है, दोनों के अंदर से क्या कॉमन आ रहा है दो एक्स माइनस तीन, क्योंकि दोनों के अंदर है, मैं ब्रैकेट के अंदर सेम है ना, ठीक है। अगर ब्रैकेट के अंदर जो वैल्यू है वो सेम आती है, निशान प्लस सब कुछ चीज उनमें सेम होता है, तो हम कहेंगे हमारा फैक्टर सही है, वरना गलत होगा, ठीक है। अच्छा जी, दो एक्स माइनस तीन हमने कॉमन ले लिया, तो यहाँ से क्या बचेगा तीन एक्स बचेगा, और प्लस में यहाँ से कितना बचेगा एक बचेगा, बराबर क्या है जीरो। दोनों के दोनों को जीरो के बराबर कर दो, एक बार दो एक्स माइनस तीन को जीरो के बराबर करोगे तो दो एक्स बराबर क्या हो गया तीन, क्योंकि माइनस तीन उधर जाके किसका हो गया? प्लस का तीन तो एक्स बराबर क्या हो गया? तीन बटे दो हो गया, क्योंकि गुणा में था, इधर के भाग में हो गया। एक है तीन एक्स प्लस में एक बराबर ज़ीरो तो तीन एक्स एक उधर जाके किसका हो गया? माइनस का एक हो गया, एक्स बराबर क्या हो गया? माइनस का एक बटे तीन। तो देखो ऑप्शन में तीन बटे दो और माइनस एक बटे तीन है या नहीं है? तीन बटे दो, तीन बटे दो और माइनस एक बटे तीन तो ऑप्शन नंबर ए सातवें का मतलब क्या हो गया? ए आंसर हो गया। आठवां क्वेश्चन देखो आपके पास क्या है, यदि अल्फ़ा बीटा द्विघात बहुपद मतलब एक्स की दो प्लस में दो एक्स प्लस तीन के क्या हो, मूल हो तो आपको एक बटे अल्फ़ा प्लस एक बटे बीटा का क्या निकालना है, मान निकालना है। ऐसा क्वेश्चन हमने कर लिया, ये हमने ऐसा ही क्वेश्चन किया था, तो आप भी ऐसा ही सेम ऐसे ही कर सकते हो। तो देखो हमारे पास ए की वैल्यू कितनी है, एक्स के दो के आगे क्या है, एक है, तो एक आ गई। बी की वैल्यू कितनी है, दो है, दो क्योंकि एक्स के आगे है। सी की वैल्यू कितनी है, तीन है, तीन है, ठीक है। अब आपको पता है हम एक बटे अल्फा प्लस एक बटे बीटा को क्या ले सकते हैं, आपको अच्छे से पता है, अल्फा प्लस बीटा, ठीक है, अल्फा बीटा। तो ऊपर शून्य का योग करना है, शून्य का योग क्या होता है आपको अच्छे से पता है, माइनस का बी अपॉन ए, तो माइनस माइनस, ठीक है, बी कितना है, दो है, अपॉन ए मतलब एक, वो लिखने की कोई जरूरत नहीं है, और सी अपॉन ए मतलब तीन बटे एक, तो माइनस दो बटे तीन इसका क्या हो गया बच्चों, आंसर हो गया। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो आठवीं का क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हम आते हैं नौवे पे। क्वेश्चन नंबर नौवा क्या है, द्विघात बहुपद एक्स की दो माइनस तीन के शून्यक होंगे। किसकी, एक्स की दो माइनस तीन के शून्यक निकालने हैं, शून्यक निकाल दे तो किसके बराबर कर देते हैं, जीरो की। माइनस तीन उधर जाके किसका हो जाएगा, प्लस का तीन हो जाएगा। तो देखो प्लस का तीन हो गया है, आपके पास वैल्यू देख लो कैसे में हो सकती है, तो आप ध्यान से देखो। अब आप क्या करोगे, ये यहाँ पे एक्स स्क्वायर था, स्क्वायर को दूसरी साइड में भेजते हैं तो क्या लगता है बेटे, प्लस माइनस तो लगेगा और रूट लग, रूट में आ जाती है वैल्यू। तो देखो एक्स की वैल्यू है वो प्लस का रूट थ्री भी है और माइनस का रूट थ्री भी है। इसका मतलब हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, आप ध्यान से देखो, इसमें हमारा ऑप्शन हो जाना चाहिए हमारे अकॉर्डिंग बी, कौन सा हो जाना चाहिए, बी। तो नौवे का बी इज राइट आंसर है, बिल्कुल सही है, आप टिक लगा दीजिए। दस दसवां क्वेश्चन क्या है, निम्न में कौन बहुपद नहीं है। हमें वो बताना है कि जो बहुपद नहीं होगा, तो बहुपद बेटा वही नहीं होगा जो कभी भी, मतलब एक तो होता है चरपद, हिंदी में बोलते हैं चरपद, एक बोलते हैं अचरपद। तो मैं आपको थोड़ा ये भी बता देता हूँ ये होते क्या हैं। चरपद होते हैं जैसे आपके पास एक्स वाई जेड मतलब अल्फाबेट आ जाते हैं इनके अंदर, ठीक है। अचर पद के अंदर एक दो तीन गिनती आती है, मतलब जो ओनली गिनतियां हों जिनके साथ गुणा में चरपद ना हो तो उसे चर और अचर पद बोलते हैं। मतलब मैं कहना चाहता हूं कि चर पद के ऊपर अगर वर्गमूल लगा हुआ है तो इसका मतलब वह बहुपद नहीं है। तो बहुपद कौन सा नहीं है, ये नहीं है। ऑप्शन नंबर क्या हो गया, सी हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है कि कौन रेखीय बहुपद व्यंजक है रैखीय मैंने आपको बताया था कि अगर x चर पद की घात मतलब ज़रूरी नहीं है x हो, y भी हो सकता है। यदि चर पद की घात, चर को हम क्या बोलते हैं बेटा? वेरिएबल फ़ंक्शन। वेरिएबल फ़ंक्शन की पावर कितनी हो? वन हो तो उसे बोलते हैं रैखिक बहुपद मतलब रैखिक समीकरण। तो देखो यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक जिसके अंदर क्या है आपके पास x की घात ऊपर कितनी है? वन, कुछ नहीं दे रखा उसका मतलब एक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो गया? ए हो गया। यदि अल्फ़ा बीटा बहुपद एफ़ एक्स बराबर क्या है, x की दो प्लस एक्स प्लस वन के मूल हो तो एक बटे अल्फ़ा प्लस एक बटे बीटा का मान निकालो। ऐसा क्वेश्चन मैंने अभी कर चुका, क्योंकि देखो एक ये रहा, एक ये कर चुके थे, अब एक और आ गया तो दोबारा फिर कर देते हैं। आ जाओ, उसके लिए हमें क्या चाहिए बच्चों? उसके लिए हमें ए का मान चाहिए। ए का मान आप देख सकते हो x की दो के आगे एक है तो ए का मान भी एक है, बी का मान भी एक है और सी का मान भी कितना है? एक है। तो आपको क्या निकालना है, आपको अच्छे से पता है, अल्फा प्लस में बीटा अपॉन में अल्फा बीटा माइनस का बी अपॉन ए मतलब माइनस एक बटे एक, ठीक है, और सी अपॉन एक क्या होता है बटो? वन अपॉन वन, तो वो वन आ जाएगा। तो आंसर कितना हो गया? Minus one, minus one option में है, तो आप क्या करोगे? ट्वेल्व का बी कर देना, ट्वेल्व का बी इज़ राइट आंसर, ठीक है। अच्छा, अगला क्वेश्चन है कि एक द्विघात बहुपद के मूलों के योगफल तथा गुणनफल क्रमशः दो तथा माइनस पंद्रह है, तो द्विघात बहुपद ज्ञात करो। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, पेपर में आ जाता है कई बार, ठीक है। द्विघात बहुपद निकालो, शून्य का योगफल दे रखा है और गुणनफल दे रखा है, तो कैसे निकालते हैं, एक छोटा सा सूत्र होता है, देखो याद करो उसको। तो बच्चों वो जो सूत्र मैं आपको बता रहा था वो ये होता है, x की दो माइनस शून्य का योगफल इंटू एक्स प्लस में शून्य का गुणनफल बराबर ज़ीरो। तो बेटा योगफल आपको जो दे रखा है वो यहाँ पे रख दीजिए, गुणनफल दे रखा है वो यहाँ पे रख दीजिए, द्विघात समीकरण बन गई है। आ जाओ, x की दो माइनस में योगफल का नाम पहले है तो योगफल कितना है? दो है, तो माइनस आगे है दो और x गुणा में था x लग गया प्लस में योगफल कितना दे रखा है, योगफल दे रखा है माइनस में पंद्रह बराबर क्या है ज़ीरो। अब आप देखो माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, पंद्रह है आगे माइनस का दो एक्स तो पहले से दे रखा था, x की दो है बराबर किसके, ज़ीरो के। चेक करो कौन सा ऑप्शन है, ये द्विघात समीकरण बन गई है बच्चों, ठीक है, x की घात दो आ गई है। चेक करो कौन सा ऑप्शन है ये, ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया डी, तो तेरहवा का ऑप्शन नंबर कौन सा हुआ, डी हो गया राइट आंसर। चौदहवें पे आ जाओ, निम्न में कौन बहुपद बहुपद नहीं है। अभी थोड़ी देर पहले एक बात बताई थी कि बहुपद वो नहीं होगा बेटा जो क्या x मतलब किसी बहुपद के पावर क्या हो, किसी बहुपद की घात अगर वर्गमूल में है या मतलब वर्गमूल को एक बटे दो ही तो बोलते हो आप, मतलब पावर आधे में है या फिर माइनस में है तो वो बहुपद नहीं होता। तो देखो आपके पास ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि देखो x प्लस में एक बटे एक्स है, यहाँ पे तो बहुपद की घात एक है, लेकिन यहाँ पे देखो एक है उसको आप ऊपर लेके जाओगे तो क्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी? X की माइनस एक हो जाएगी। तो मैंने अभी बताया था किसी की माइनस की घात नहीं होनी चाहिए या वर्गमूल मतलब अधिक घात नहीं होनी चाहिए तो वो आपका बहुपद नहीं होगा। तो इसका मतलब ये बहुपद नहीं है। अगला एक घात वाला बहुपद क्या कहलाता है? भाई दो घात वाला तो द्विघात, तीन का त्रिघात, एक का क्या कहलाता है? रैखिक कहलाता है। ठीक है, आगे आ जाओ। निम्न में कौन बहुपद नहीं है? सिंपल सी बात है, कौन बहुपद नहीं है आप अच्छे से बता सकते हो। भाई आप देखो सर ये बहुपद नहीं है, कौन सा नहीं है? सोलह का सी ऑप्शन नहीं है, क्योंकि ये बटे में है, ऊपर ले क्या होगी, घात क्या हो जाएगी, माइनस की हो जाएगी। आया समझ में? आगे आ जाओ। X की दो माइनस पांच एक्स प्लस छह के शून्यक हैं, तो शून्यक निकालना है बेटा इसका, किस विधि से? गुणनखंड विधि या द्विघाती सूत्र से निकाल सकते हैं। क्वेश्चन मैंने उतार लिया है। अब मुझे पांच एक्स का क्या करना है, फैक्टर करना है। तो देखो आगे क्या है, एक है, एक को जब छह से गुणा किया प्लस छह से तो छह ही आता है। तो हमें गुणनखंड ऐसे लेने हैं जिनका गुणा करें तब तो कितना आए, छह आए, और जिनका जोड़ करें तो कितना आए, पांच आए। मैंने सोच लिया माइनस माइनस प्लस तीन दूनी छह, गुणा किया तो छह आ गया, जोड़ा तो माइनस तीन और माइनस दो कितना हो जाएगा, माइनस पांच एक्स हो जाएगा, बिल्कुल सही है। प्लस का छह आगे है, एक्स की दो आगे है, ये सेम होते हैं हमारे। मैंने खाली गुणनखंड किसका, पांच एक्स का किया है। अब देखो शुरू के दो में से कॉमन, लास्ट के दो में से कॉमन, शुरू के दो में से क्या कॉमन आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है। सर एक्स कॉमन ले लिया तो यहाँ पे कितना बचेगा, क्या कॉमन ले लिया बच्चों, एक्स ले लिया तो एक्स बचेगा यहाँ पे, माइनस में यहाँ से एक्स ले लिया तो कितना बचेगा, तीन बचेगा। अब यहाँ से ना तो एक्स कॉमन आ सकता तो दो तो कॉमन आ सकता है, दो के पाड़े में दो भी आता है, दो के पाड़े में छह भी आता है। तो आपने एक तो दो कॉमन ले लिया, एक आपने ले लिया माइनस कॉमन। क्यों? क्योंकि देखो बेटा यहाँ से माइनस कॉमन लोगे तो दो कॉमन ले लिया तो यहाँ पे अब क्या हो जाएगा, प्लस का एक्स बचेगा ओनली, ठीक है। अब यहाँ पे आपने माइनस कॉमन ले लिया तो माइनस तो बचेगा, क्योंकि माइनस माइनस क्या होता है, अगर माइनस को माइनस से गुणा करो तो प्लस आएगा, दो को कितने से गुणा करें छह आएगा, तीन से करेंगे। देखो ब्रैकेट के अंदर सेम आ रहा है नहीं आ रहा, एक संख्या ये है, एक संख्या ये पूरी है, दोनों के अंदर एक्स माइनस तीन कॉमन आ रहा है। यहाँ से x माइनस तीन ले लिया तो x बचेगा, यहाँ से x माइनस तीन लिया तो माइनस का दो बचेगा। दोनों को किसके बराबर करना है, जीरो के। x माइनस तीन को जब जीरो के बराबर करते हो तो माइनस तीन उधर जाके किसका हो जाता है, प्लस का तीन आ गया। x माइनस दो को जीरो के बराबर करोगे माइनस दो उधर जाके किसका हो जाएगा, प्लस का दो। तो तीन और दो हमारा क्या हो गया, ऑप्शन हो गया। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर क्या हो गया, सत्रह का सी, ठीक है। अठारह पे आ जाओ, द्विघात दे रखी है, पी एक्स टी एक्स की दो माइनस तीन एक्स माइनस चार, तो पी एक्स का शून्य मतलब शून्य का जैसे हमने ऊपर निकाला है वैसे ही निकालना है, सेम यहीं पे साइड में निकाल देते हैं। आ जाओ, एक्स की दो माइनस में तीन एक्स माइनस चार, सेम वैसे निकालना है बच्चों। आप क्या करोगे कि सर देखो इसका आगे आगे एक है तो चार एक कम चार, हमें ऐसा लेना है कि जिनका गुणा करे तब तो माइनस चार आए, ठीक है। और क्या हो सर, क्या होगा? सिंपल सी बात है, ऐसा फैक्टर सोचो, किसका? तीन का। तीन का फैक्टर सोचना है, जिनका गुणा करे तब तो चार आए। तो देखो आपने देख लिया माइनस का चार एक्स और प्लस का एक्स है। कैसे? मैं देखो गुणा किया तो माइनस प्लस माइनस चार एकम चार आ गया, और जोड़ रहे हैं तो माइनस का तीन एक्स आ रहा है। अब बाकी सेम ये और ये भी सेम ऐसे ही कर दिया। इन दोनों में से कॉमन ले लिया मैंने एक्स, तो यहाँ पे एक्स माइनस चार बचेगा, ठीक है। प्लस में यहाँ से कुछ ही कॉमन नहीं है तो एक्स माइनस चार एज इट इज हो गया, ठीक है। दोनों की अब एक संख्या ये एक संख्या ये, क्योंकि बीच में प्लस लग रहा है ना, तो एक्स माइनस चार हमने क्या ले लिया, कॉमन ले लिया। अब एक्स माइनस चार कॉमन लिया तो यहाँ पे एक्स बचा, ठीक है, और यहाँ पे प्लस में प्लस में एक बचा, कुछ नहीं है तो एक बराबर जीरो, दोनों को जीरो के बराबर करोगे तो एक्स माइनस चार जब जीरो के बराबर करो तो चार हो जाएगा प्लस का, और प्लस का वन है उधर जाके किसका हो जाएगा माइनस का, तो चार और एक, चार और माइनस एक हमारा क्या हो गया इसका आंसर हो गया। तो आपसे पूछा है पी एक्स का एक शून्य होगा, तो ऑप्शन में देखो चार है, चार है, तो चार पे हमने क्या टिक लगा दिया, अठारह का क्या हो गया बी ऑप्शन हो गया। उन्नीस पे आ जाओ, यदि बहुपद पी एक्स का एक गुणनखंड क्या है एक्स प्लस दो है, तो बहुपद पी एक्स का एक शून्य क्या होगा। आपको पता है गुणनखंड कितना है, एक्स प्लस दो तो है ना, तो एक्स प्लस दो को किसके बराबर किया जीरो के, प्लस दो उधर जाके किसका हो जाएगा माइनस का दो हो गया, तो देखो माइनस दो हमारा ऑप्शन में है तो उन्नीस का एक हो गया, ठीक है। यदि बहुपद पी एक्स का एक शून्य चार हो तो पी एक्स निम्नलिखित में किस अवश्य विभाज्य होगा, किससे विभाज्य होगा आपको वो बताना है, ठीक है। तो देखो आपको कह रहा है चार तो होगा शून्य, ठीक है, तो आपको बताना है बच्चों कौन सा ऑप्शन हो सकता है, ये हो सकता है डी। कैसे आपको पता है भाई इसका शून्य कितना दे रखा है हमें, चार दे रखा है, तो चार कब हो सकता है जब एक्स बराबर क्या हो, चार हो। तो अगर आप चार को इधर ले के आओगे तो किसका हो जाएगा एक्स माइनस चार नहीं होगा, तो वही बताना है किस रूप में होगा, तो किस रूप में होगा, इस, इस विभाज्य मतलब अवश्य इस रूप में होगा, ठीक है। अच्छा जी, अगला क्या है क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, यदि अल्फा बीटा बहुपद x की दो प्लस दो एक्स प्लस एक के शून्यक होंगे तो एक बटे अल्फा प्लस एक बटे बीटा का मान क्या होगा। बेटा ये सेम वैसा ही क्वेश्चन है जैसा आपने मैंने अभी थोड़ी देर पहले करवाया था, जैसे आपने बताया था कि सर देखो एक बटे अल्फा को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, इस तरीके से लिख लिया था हमने अल्फा प्लस में बीटा अपॉन में अल्फा बीटा, ऊपर योग था नीचे गुणनफल था। अब आपको पता है मैंने यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी बताई है, एक बताई है, क्योंकि एक्स की दो के आगे गुणा में एक है, बी की वैल्यू एक्स के गुणा में दो है तो दो होगी, और सी की वैल्यू जो बची है वो एक मतलब एक हो गई। अब अल्फा प्लस बीटा मतलब अल्फा प्लस बीटा क्या होता है माइनस बी अपॉन ए, तो minus B upon A, B तो दो है कोई नहीं, माइनस का दो अपॉन ए मतलब एक हो गया, ठीक है। अच्छा जी, अपॉन में अपॉन में सी अपॉन ए मतलब सी अपॉन ए मतलब आपको होता है एक बटे एक है तो माइनस दो बटे एक हमारा ऑप्शन मतलब माइनस दो आंसर होना चाहिए, माइनस दो आंसर है कि इसका भी हमारा क्या हो गया इसका आंसर हो गया। बाईसवें क्वेश्चन पे आ जाओ, यदि किसी द्विघात पी एक्स एक्स की दो माइनस दो एक्स प्लस पाँच के शून्य का अल्फा और बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होगा? मतलब शून्य का योग ही निकालना है। इसमें ए का मान कितना है आप ध्यान से देखो, ए का मान आपके पास एक है, ठीक है, और बी का मान कितना है हमारे पास यहाँ पे, एक का मान तो कितना है एक है, बी का मान कितना है माइनस दो है, सी का मान कितना है पांच है, यही है ना, दोबारा देख लो, बी का मान सॉरी माइनस दो है, कितना है माइनस दो, ये माइनस दो रहा, ए का मान एक है और सी का मान पांच है। क्या निकालना है अल्फा और बीटा, उसके दो शून्य का, तो अल्फा प्लस बीटा मतलब शून्य का क्या निकालना है योग, क्योंकि अल्फा प्लस बीटा को हम बोलते क्या है शून्य का योग बोलते हैं, मतलब सम ऑफ जीरोज, इंग्लिश में बोलते हैं सम ऑफ जीरोज, शून्य का योग को, जिसका फॉर्मूला क्या होता है बच्चों आपको अच्छे से पता है, माइनस का बी अपॉन ए, तो माइनस माइनस तो पहले से है और बी के आगे माइनस है तो माइनस माइनस प्लस दो बटे एक मतलब दो बटे एक मतलब दो, तो ऑप्शन क्या हो गया हमारा बाईसवें का बी हो गया, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर तेईस क्या है, यदि किसी द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर में दो एक्स की दो प्लस तीन एक्स माइनस चार के शून्यक अल्फा बीटा है तो अल्फा बीटा का मान क्या होगा? बेटा अल्फा बीटा को क्या बोलते हैं हम, शून्य का गुणनफल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शून्य का गुणनफल, हिंदी में बोलते हैं शून्य का गुणनफल, लेकिन इंग्लिश की बात की जाए तो क्या बोलते हैं प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, प्रोडक्ट मतलब गुणनफल और जीरोज मतलब शून्यक। तो बेटा अल्फा बीटा का फॉर्मूला क्या होता है सी अपॉन ए। तो देखो आप ध्यान से देखो हमारी इक्वेशन के अंदर ए तो कितना है दो है और बी कितना है तीन है और सी कितना है माइनस चार, तो आप क्या बोलोगे सर माइनस चार, क्योंकि सी अपॉन ए होता है ना फॉर्मूला, ए, ए कितना है दो है यहाँ पे, तो दो कर दिया, दो दूनी चार मतलब माइनस दो क्या हो गया इसका आंसर हो गया सी टाइप, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर चौबीस आपको क्या दे रखा है, यदि बहुपद x की दो माइनस नौ एक्स प्लस में ए में शून्य का जो गुणनफल है वो हमें दे रखा है कितना, गुणनफल बच्चों हमें दे रखा है कितना, पहले से दे रखा है आठ, कितना रखा है आठ, तब इसके शून्य क्या होंगे, A option B C D में से बताना है कि कौन सा हो सकता है। तो देखो शून्य का गुणनफल का फॉर्मूला क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है सी अपॉन ए। तो सी, सी की जगह हमारे पास क्या दे रखा है ए दे रखा है, जो हमें पहले से ही लुप्त हमारा है, ए मतलब सी की जगह हमारी वैल्यू ए थी वो रख दी। ए क्या होता है, ए होता है बच्चों जो हमारा एक्स की दो के आगे गुणा में होता है वो, वो कितना है एक है, तो ए बटे एक है, एक बटे एक, लेकिन गुणनफल हमें पहले से दे रखा था कितना आठ, तो हमने बराबर क्या कर दिया आठ। इससे हमें क्या पता लगा कि ए की वैल्यू कितनी है आठ है, ए की वैल्यू आठ हम दोबारा से हमारे समीकरण के अंदर रख देते हैं, एक्स की दो माइनस में नौ एक्स प्लस में आठ बराबर जीरो, क्योंकि हमें शून्य निकालना है तो बराबर किसके कर दिया जीरो के कर दिया। अब देखो आप क्या करोगे, इसके आगे एक है तो एक आठ ही आठ, आपको ऐसे फैक्टर सोचने हैं नौ एक्स के मतलब माइनस नौ एक्स के, जिनका गुणा करें तो आठ आई, तो मतलब क्या हो गया माइनस का एक्स हो जाएगा और माइनस का आठ एक्स हो जाएगा, ठीक है? तो आप ध्यान से देखो, माइनस माइनस प्लस और एक आठ ही आठ हो जाएगा, ठीक है? और जोड़ेंगे तो माइनस आठ एक्स और माइनस एक एक्स कितना हो जाएगा? माइनस का नौ एक्स बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है? आगे देखो, यहाँ पे क्या है हमारा प्लस का आगे आठ है। अब देखो आप इन दोनों में से कॉमन लोगे और एक बार इन दोनों में से कॉमन लोगे, ऐसा ही लेते हैं ना कॉमन, तो आप इन दोनों में से कॉमन लोगे तो आपका क्या आ जाएगा, एक्स कॉमन आ जाएगा, क्या आ जाएगा, एक्स। तो यहाँ पे ओनली एक एक्स बचेगा, माइनस का यहाँ पे एक्स कॉमन लेने के बाद एक बचा। इन दोनों में से आपने आठ तो कॉमन ले लिया, लेकिन माइनस का आठ भी कॉमन लोगे तो यहाँ पे तो प्लस का एक्स बचा, लेकिन यहाँ पे क्या बचेगा, माइनस को किससे गुणा करें कि प्लस आई, माइनस से गुणा करेंगे, आठ तो आपने कॉमन ले लिया, क्या बचेगा, एक बचा। अब देखो एक तो संख्या ये पूरी, एक संख्या ये, इन दोनों के अंदर x माइनस एक क्या है, कॉमन है, तो यहाँ पे हमारा क्या बचेगा, x बचेगा, और यहाँ पे क्या बचेगा हमारा माइनस आठ बचेगा, बराबर किसके हैं, जीरो के। माइनस एक को बराबर करोगे जीरो के तो कितना आ जाएगा, प्लस का एक, आठ को जीरो के बराबर करोगे तो प्लस का आठ आ जाएगा। ऑप्शन हमारा एक और आठ हो गया, एक और आठ ऑप्शन मतलब हमारा कौन सा हो गया, डी ऑप्शन इसमें बिल्कुल राइट हो गया है। ठीक है बच्चों, यहाँ तक आपको समझ में आया ना, बिल्कुल। तो आगे देखो क्वेश्चन नंबर 25 क्या दे रखा है, यदि बहुपद पी एक्स बराबर चार एक्स की तीन माइनस पांच एक्स की दो प्लस तीन एक्स प्लस सात के शून्य के अल्फा बीटा गामा है तो अल्फा बीटा गामा का मान क्या होगा। बेटा वेरी सिंपल क्वेश्चन, ये क्या है, त्रिघात समीकरण जैसा है क्वेश्चन है। त्रिघात समीकरण कभी आ जाती है तो किस टाइप से होती है वो आपको मैं थोड़ा बता देता हूँ। ए एक्स की तीन प्लस में बी एक्स स्क्वेयर प्लस में सी एक्स प्लस में डी बराबर जीरो, ये उसका रूप होता है, ठीक है। अच्छा, जिसमें हम तीन फॉर्मूले होते हैं, याद कर लो, नोट कर लो। Alpha plus beta plus gamma किसके बराबर होते हैं बेटा, माइनस का बी अपॉन ए के, क्योंकि त्रिघात है तो तीन क्या होंगे, शून्यक तो होंगे भाई, तीनों शून्यक का योग माइनस बी अपॉन ए के बराबर होता है। एक फॉर्मूला और होता है अल्फा बीटा प्लस में बीटा गामा प्लस में गामा अल्फा, जो किसके बराबर होता है, सी अपॉन ए के होता है। नोट कर लीजिए बेटा, वीडियो को पुश करके नोट कर लेना तीनों इकट्ठे। अल्फा बीटा गामा तीनों का जो गुणांक होता है वो क्या होता है, माइनस का डी अपॉन ए के बराबर होता है। तो आपको मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन में यही निकालना है, अल्फा बीटा गामा ही निकालना है, तो आप ऐसे ही निकाल सकते हो, माइनस का डी अपॉन ए। तो देखो डी, डी क्या होता है, एक्स की जो सेकंड, सेकंड लास्ट पोजीशन पे डी होता है, सेकंड लास्ट पोजीशन पे क्या है, तीन है, तो डी हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीन रहेगा। कितना रहेगा, तीन रहेगा, ठीक है। अच्छा ए, ए क्या होता है, सबसे पहले आता है, तो ए हमारा कितना यहाँ पे फिर चार रहेगा, ए कितना रहेगा, चार रहेगा। तो आप, आप आपको निकालना क्या था, अल्फा बीटा गामा क्या होता है, माइनस का डी अपॉन ए, तो माइनस का तीन बटे क्या हो जाएगा चार, मतलब ऑप्शन नंबर डी। बोलो हाँ है ना। अच्छा जी आगे चलो, यदि अल्फा बीटा एक्स की दो माइनस तीन एक्स प्लस पांच के क्या है, शून्यक है, तो आपको अच्छे से पता है शून्यक है, तो आपको क्या निकालना है, अल्फा बटे में बीटा प्लस में बीटा बटे में अल्फा, ये सोल्व करना है आपको। कैसे सोल्व करोगे, ध्यान से देखो।
ये मैंने थोड़ा सोल्व करके दिखाया आपको कि अल्फ़ा बटे में बीटा प्लस में बीटा अपॉन अल्फ़ा होता है। जैसे अल्फ़ा बटे में बीटा प्लस में बीटा अपॉन में अल्फ़ा है, उसको कैसे सोल्व किया? नीचे से मैंने एलसीएम ले लिया, अल्फ़ा बीटा ले लिया, तो अल्फ़ा से इसको गुणा करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई अल्फ़ा को अल्फ़ा से क्या अल्फ़ा स्क्वायर हो गया, बीटा को बीटा से गए तो बीटा स्क्वायर हो गया। अब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, आपको आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा ए प्लस में बी का होल स्क्वायर, ए की दो बी की दो, दो ए बी पढ़ा है ना। तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर पढ़ेंगे तो alpha square plus beta square plus में टू अल्फा बीटा। हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, इसकी वैल्यू निकालनी है, तो देखो इसी इसकी वैल्यू चाहिए हमें, तो ये टू अल्फा बीटा क्या हो जाएगा उधर जाके माइनस का हो जाएगा, हो गया। तो इसका अल्फा प्लस बीटा का मतलब हमें क्या निकालना है, शून्य का योग और अल्फा बीटा शून्य का गुणनफल। तो देखो सिंपल सी बात हम सोल्व कर देंगे। हमारा क्वेश्चन क्या है, हमारे क्वेश्चन के अंदर ए की वैल्यू कितनी है, मतलब एक्स की तो क्या की गुणा में क्या है एक है, बी की वैल्यू कितनी है माइनस तीन है, और सी की वैल्यू कितनी है आपके सामने पांच है, ठीक है। तो हम क्या निकालते हैं शून्य का योग, शून्य का योग मतलब अल्फा प्लस में बीटा क्या होता है माइनस का बी अपॉन ए होता है। तो माइनस का बी अपॉन ए के लिए सोल्व करते हैं, तो माइनस क्या माइनस पहले से होता है, बी कितना माइनस थ्री है, तो अपॉन में ए मतलब एक थ्री हो जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, अल्फा इंटू बीटा मतलब शून्य का गुणनफल करते हैं, तो देखो पांच बटे में एक मतलब सी बटे एक होता है, तो पांच हो गया। अब ये सारी वैल्यू यहाँ पे पुट कर दीजिए, तीन यहाँ पे रखोगे अल्फा प्लस बीटा की जगह, तो तीन का स्क्वायर कितना हो गया नौ हो गया, कितना हो गया नौ, माइनस माइनस अल्फा बीटा कितना यहाँ पे पांच है, तो दो पंजू कितना हो गया दस हो गया, बटे में यहाँ पे कितना है फिर पांच है, तो देखो माइनस का दस प्लस का नौ कितना हो जाएगा माइनस का एक बचेगा, और बटे में कितना है पांच, तो माइनस एक बटे पांच हमारे ऑप्शन में बिल्कुल हाँ दिखाई दे रहा है, तो सी पे आप क्या कर दीजिए टिक कर दीजिए। आगे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में क्या है कि भाग एल्गोरिदम जो थ्योरम होती है पी एक्स बराबर में जी एक्स गुणा में क्यू एक्स प्लस में आर एक्स, आर एक्स हम यहाँ पे आर को क्या बोलते हैं रिमाइंडर बोलते हैं, मतलब शेषफल बोलते हैं, क्यूसेंट क्यू को क्यूसेंट बोलते हैं, जी एक्स हमारे क्या होता है जी एक्स और पी एक्स हमारे दो फंक्शन होता है बेटा, ठीक है। तो ये हम क्या कहते हैं जहां g x not equal to क्या होता है जीरो के बराबर नहीं होता है, ठीक है। तो भाजक जो जी एक्स को क्या बोला गया हमारे भाजक बोला गया, तो निम्नलिखित में कौन सही है, तो आपको बताना कि कौन सा इसमें क्या होगा राइट होगा, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी राइट होगा कि जो आर एक्स का घात जो होता है वो हमेशा बड़ा होता है किससे, जी एक्स की घात से, तो मतलब बड़ा कौन होगा जी एक्स का घात होगा, और किस छोटा कौन होगा आर एक्स का घात होगा, ठीक है। तो सत्ताईस क्वेश्चन का ऑप्शन क्या हो गया बी हो गया। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या है, यदि बहुपद x की दो plus a x minus b के शून्यक एक दूसरे के व्युत्क्रम हो मतलब उल्टे हो, तब b बराबर बताना है। तो बेटा देखो हमने क्या मान लिया, हमने एक शून्यक मान लिया आपके सामने, शून्यक को हमने बोला है अल्फा, क्या बोला है अल्फा। अब उसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, व्युत्क्रम मतलब उसका उल्टा क्या हो जाएगा, उल्ट, उसका उल्टा हो जाएगा वन अपॉन में अल्फा, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है, दोनों के मतलब शून्यक दे दिया, उसका व्युत्क्रम दे दिया। तो इसने कहा है कि शून्यक एक दूसरे के व्युत्क्रम है तो बी बराबर बताना है। तो देखो हम इन दोनों का क्या करते हैं गुणनफल एक बार निकाल लेते हैं। तो शून्यक का गुणनफल क्या हो, कैसे निकालूंगा मैं, देखो शून्यक का गुणनफल, तो गुणनफल मैंने क्या कर दिया, हमें दे कितना रखा था, एक तो अल्फा दे रखा था, इसका व्युत्क्रम क्या हो गया एक बटे अल्फा हो गया, मैंने गुणा किया तो कितना कैंसिल होके कितना आ गया एक आ गया। ठीक है, कैसे देखो, दोबारा देख लो कि शून्य का गुणनफल कैसे निकाल दिया कि इसका शून्यक और उसका उल्टा व्युत्क्रम। तो मैंने गुणा किया मतलब ये तो आपस में कितना आ गया, एक आ गया। अब हमारा क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन क्या था, एक्स की दो प्लस में ए एक्स माइनस बी शून्य एक दूसरे के क्या थे, व्युत्क्रम थे। तो हमारा ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, एक है, बी की वैल्यू कितनी है, ए है, और सी की वैल्यू क्या है हमारे पास, माइनस का बी है। तो अब हमें कैसे निकालना था वो ध्यान से देख लो, हमें निकालना था बी का मान। तो शून्य का गुणनफल क्या होता है, आप सभी को पता है शून्य का गुणनफल क्या होता है, माइनस का बी अपॉन ए। तो माइनस का बी अपॉन ए होता है, तो माइनस का बी अपॉन बी, तो माइन क्यों किसी शून्य का गुणनफल क्या होता है, सॉरी शून्य का गुणनफल होता है सी अपॉन ए, और जो मैंने बताया है माइनस का बी अपॉन ए वो क्या होता है, शून्य का योग होता है। ठीक है, अच्छा जी दोबारा सुन लो, शून्य का योग तो माइनस का क्या होता है, बी अपॉन ए होता है, और गुणनफल क्या होता है, सी अपॉन ए। तो सी कितना है, माइनस का बी, और अपॉन में ए, ए कितना है, एक है, बराबर। हमने गुणनफल निकाला था तो कितना आया था, एक आया था, एक एक कम एक हो गया। दोनों साइड से माइनस से मल्टीप्लाई किया तो ये माइनस से मल्टीप्लाई किया तो प्लस हो गया, और ये किया तो माइनस हो गया। तो आपका बी का मान कितना आया, माइनस का एक आया। ठीक है, तो ऑप्शन में बी का मान माइनस एक है, तो आप टिक कर, कर दीजिए, वरना फिर आप आगे चलिए। तो हमारा माइनस एक बिल्कुल सही है, हमने माइनस एक पे क्या कर दिया, टिक कर दिया। क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या दे रखा है आपको, एक्स की दो प्लस में ए एक्स माइनस बी के शून्य के बराबर है। तो शून्य के बराबर है तो आप शून्य को कोई भी शून्य ले लो, आपने बराबर मान लिया दोनों के शून्य अल्फा और दूसरा भी अल्फा, लेकिन किंतु विपरीत हो, मतलब उनके चिन्ह अलग हो सकते हैं, मतलब एक प्लस का होगा तो एक किसका होगा, माइनस का होगा। तो एक का मान निकालना है, निकाल देंगे। सबसे पहले आप क्या करोगे, इनका योग करो, शून्य का क्या निकाल लो, योग। इन दोनों, ये दोनों शून्य के दे रखे हैं ना, इन दोनों का योग करोगे तो अल्फा आप प्लस करते हो, दूसरा दे रखा है माइनस अल्फा, तो देखो माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस, तो अल्फा में अल्फा गया तो कितना बचेगा, जीरो। तो मतलब योग हमारा क्या आ गया, शून्य का जीरो आ गया। अब शून्य का योग का सूत्र भी होता था, याद होगा तो आपको, प्रोडक्ट ऑफ मतलब sum of zeros, sum of zeros बोलते हैं शून्य को। ठीक है, शून्य का योग बेटा क्या होता है आपके पास, माइनस का बी अपॉन ए होता है। तो आप ध्यान से देखो ये कैसे आएगा कि हमारे पास एक इक्वेशन होती है ए एक्स की दो प्लस में बी एक्स प्लस में सी बराबर जीरो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है, मतलब द्विघात समीकरण होती है। एक्स की दो के आगे गुणा में होता है वो एक का मान होता है, एक का मान कितना है, एक है, बी का मान कितना है, ए है, सी का मान कितना है, माइनस का बी है। <clears throat> तो हमसे शून्य का योग दे रखा है कितना, जीरो। तो शून्य का योग मतलब देखो माइनस का बी, देखो हमें क्या करना है यहाँ पे, शून्य का बी, बी कितना हमारे पास ए है, तो माइनस का ए अपॉन ए, ए कितना है, एक है, कितना है, एक है, तो अपॉन में एक बराबर जीरो। तो आप देखोगे जीरो, ये एक उधर जाके जीरो हो जाएगा, तो माइनस एक बराबर माइनस ए बराबर जीरो, तो एक की वैल्यू कितनी होगी, जीरो होगी। ये हमारा क्या हो गया, इसका आंसर हो गया। तो question number twenty nine complete. ठीक है, यदि किसी द्विघात बहुपद x की दो माइनस दो एक्स प्लस पाँच बराबर ज़ीरो है तो के मूल अल्फ़ा और बीटा है तो अल्फ़ा प्लस बीटा का मान क्या होगा? अल्फ़ा प्लस बीटा मतलब शून्य का योग पूछा है। शून्य का योग क्या होता है? माइनस का बी अपॉन ए। तो देखो आप क्या करोगे? ए का मान, ए का मान क्या है? एक्स की दो क्या आगे एक आ रहा है, बी का मान कितना है? माइनस का दो है, सी का मान कितना है? पाँच है। तो देखो माइनस बी अपॉन ए करोगे तो माइनस दो पहले से रखा है तो माइनस माइनस प्लस हो गया, अपॉन में एक मतलब दो बटे एक मतलब कितना आंसर हो गया? दो हो गया। तो दो ऑप्शन में है हमारा, तीसरे का क्या हो गया? बी ऑप्शन हो गया। अगला क्या है कि हमारे पास यदि बहुपद पी एक्स आपको दे रखा है कि शून्य का अल्फ़ा बीटा हो तो अल्फ़ा इंटू बीटा का मान होगा। अल्फ़ा इंटू बीटा क्या होता है? शून्य का गुणनफल। गुणनफल क्या होता है बेटा? सी अपॉन ए। तो आप क्या करोगे? ए का मान कितना है हमारे यहाँ पर? यहाँ पर एक है, ठीक है, और बी का मान हमें सात दे रखा है और सी का कितना दे रखा है? दस दे रखा है। सारे मान दे रखे हमें, ठीक है। तो देखो आप क्या करोगे? एक बी और सी, तो हमें अल्फ़ा बीटा निकाला। अल्फ़ा बीटा क्या होता है? सी अपॉन ए होता है। सी कितना है? दस है, तो दस बटे एक मतलब दस हो गया, ठीक है। तो दस ऑप्शन में है, है तो इकतीस का एक हो गया। अगला क्या है? बहुपद y की तीन माइनस दो वाई की दो माइनस रूट तीन वाई प्लस एक बटे दो का घात कितनी है? तो देखो अधिकतम घात कितनी है आपके पास यहाँ पे तीन है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? बत्तीसवें का तीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा? सी मतलब, ठीक है। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर तैतीस पे आता है। क्वेश्चन नंबर तैतीस क्या होता है? क्वेश्चन नंबर तैतीस देखो आपके सामने क्या दे रखा है। एक द्विघाती बहुपद के शून्यक का योग और गुणनफल क्रम से दो और कितना दे रखा है आपको? माइनस का पंद्रह दे रखा है। तो आपसे क्या पूछा है? द्विघात बहुपद क्या है? तो आपको अच्छे से पता है, योग और गुणनफल दे रखा है, तो आपको क्या निकालना पड़ता था? X की दो माइनस में यहाँ पे क्या लिखना पड़ता था? योग निकलना लिखना पड़ता था। आगे क्या होता था? X plus में अंदर फिर दूसरे ब्रैकेट में क्या होता था? गुणनफल होता था। और फिर हम क्या करते थे? बराबर ज़ीरो के करते थे। तो देखो वही फॉर्मूला यूज़ कर दीजिए, x की दो माइनस में योग, योग का पहले नाम लिया था तो योग कितना है? दो, तो आपने दो रख दिया x से। अब आगे गुणनफल दे रखा है, गुणनफल लेकिन प्लस है, गुणनफल कितना माइनस पंद्रह है, बराबर ज़ीरो है। तो देखो x की दो माइनस का दो एक्स प्लस माइनस क्या हो गया? माइनस पंद्रह बराबर ज़ीरो। तो ये हमारे पास द्विघात समीकरण कौन सा ऑप्शन है? ध्यान से देखो, ऑप्शन नंबर बी, तो तैतीस का ऑप्शन नंबर क्या हो गया? बी हो गया, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन हम पहले कर चुके थे। आगे हमारा क्वेश्चन है चौंतीसवां, ए एक्स की तीन प्लस में बी एक्स की दो प्लस सी एक्स प्लस में डी त्रिघाती बहुपद का एक शून्य शून्य हो, एक शून्य कितना है? शून्य है। तो कह रहा है तो उसके दो अन्य शून्य का गुणनफल कितना होगा? तो आपको अन्य शून्य शून्य का क्या निकालना है? गुणनफल निकालना है। तो वो किसके बराबर होगा? सी अपॉन ए के होगा, क्योंकि आपको अच्छे से पता है, मैंने आपको बताया था कि जब त्रिघात समीकरण होती है बेटा तो क्या होता है हमारे पास तीन फॉर्मूले होते हैं। तीन फॉर्मूले कौन कौन से होते हैं? मैंने एक फॉर्मूला बताया था अल्फा बीटा प्लस में बीटा गामा प्लस में गामा अल्फा बराबर क्या होता है? सी अपॉन ए। तो सी अपॉन ए हमारा क्या है इसमें ऑप्शन है, तो ऑप्शन सी अपॉन ए क्या हो जाएगा हमारा? राइट हो जाएगा। कहोगे सर माइनस का बी अपॉन ए क्यों नहीं हुआ? क्योंकि एक शून्य क्या है पहले से ज़ीरो दे रखा है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या है? पी का मान जिसके लिए बहुपद दे रखा आपको x की तीन बहुपद दे रखा तो आप पी एक्स मान लो, ठीक है? X की तीन प्लस में चार x की दो माइनस पी एक्स प्लस में आठ पूर्णतः x माइनस दो से क्या है? भाज्य है। किससे भाज्य है? X माइनस दो से भाज्य है, ठीक है? तो वो तो पता लग जाएगा। तो आपको कह रहा है p का मान निकाल लो। तो बेटा देखो ये जो आपको बहुपद दे रखा है, ये कौन सा बहुपद है? त्रिघात बहुपद है। तो हमें क्या रखा है? X माइनस दो इसका गुणनखंड मतलब भाज्य है, तो आप उसको किसके बराबर कर लो? ज़ीरो के। माइनस दो दर्जा की किसका हो जाएगा? प्लस का दो हो जाएगा। तो x का मान कितना आ गया? प्लस का दो आ गया। ये हम क्या करेंगे? X की जगह रखेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें कहा था x माइनस दो से भाज्य है, भाज्य मतलब भाग जा सकती है कंप्लीट, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, दो हमने यहाँ पे x की जगह रख दिया, दो की घन करेंगे, दो की घन मतलब दो की पावर तीन करेंगे तो आठ आ जाएगा, प्लस में चार का चार है, लेकिन जब दो की दो करेंगे तो चार आ जाएगा, माइनस दो पी है ये, प्लस में कितना है? आठ है, ठीक है। अब देखो हम इसको किसके बराबर कर देते हैं? ज़ीरो के, क्योंकि हमें किसका मान निकालना है? पी का निकालना है। तो ज़ीरो बराबर, क्योंकि पी दो कितना हो गया? ज़ीरो, क्योंकि हमें क्या रखा था, ये इसका क्या है? गुणनखंड है, तो किसके बराबर होगा? ज़ीरो के, क्योंकि शेषफल तो ज़ीरो आएगा। अच्छा जी, आठ आठ चार चौकी सोलह, अब माइनस का दो पी उधर जाके किसका हो जाएगा? प्लस का दो पी हो गया, प्लस में ये आठ हो रहा है, आठ आठ सोलह, सोलह और सोलह कितना हो गया? बत्तीस। तो बत्तीस बराबर कितना यहाँ पे दो पी है, पी की गुणा में यहाँ पे दो है, इधर आके क्या हो जाएगा? भाग में, जब दो से भाग दोगे तो कितना आ जाएगा? सोलह। तो सोलह ऑप्शन में है, तो राइट आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स क्या है आपके पास, दस की पावर दो है ना, वाई किसके बराबर है? पच्चीस के है। आपको क्या निकालना है? आपको निकालना है दस की पावर माइनस वाई किसके बराबर होगा। तो आप ध्यान से देखो, आप इसको कैसे लिख सकते हो सर, दस की पावर कितनी है हमारे पास, ये दो है, ठीक है, और ये दस की पावर दो नहीं, सॉरी दो वाई था, ठीक है, पावर में है दो वाई है कंप्लीट, ठीक है। अच्छा जी, यहाँ से हट रहा है, तो देखो पर ये पावर में है हमारे पास वाई, तो आप क्या है पावर में है बराबर पच्चीस को आप क्या लिख सकते हो, पाँच की पावर दो लिख सकते हो, ठीक है। तो आगे देखो, अब आप क्या करोगे कि दो वाई है ना, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ दस की पावर वाई अंदर और पूरे की पावर बाहर दो, क्योंकि देखो मल्टीप्लाई करोगे तो दो वाई आ जाएगा, पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाती है। बाहर पाँच बराबर क्या है, पाँच की पावर दो है, पावर से पावर क्या होगी कैंसिल, तो दस की पावर वाई तो कितना आ गया, पाँच आ गया, कितना आ गया पाँच। आपको तो दस की पावर माइनस वाई निकालना था, तो आप इसका क्या करोगे, इन्वर्स करोगे उल्टा। तो आपने जब इसका इन्वर्स किया तो इस इधर वाले नंबर का क्या होगा, इन्वर्स होगा, मतलब एक बटे पाँच, एक बटे पाँच आपका क्या हो जाएगा, इसमें आंसर हो जाएगा, मतलब छत्तीस का ए हो गया है, ठीक है। आगे हमारे पास क्या है, सैंतीस यदि बहुपद दे रखा है हमें एफ एक्स दो एक्स की दो प्लस छह एक्स माइनस छह का शून्यक अल्फा और बीटा है, तो कौन सी कंडीशन सही होती है हमारे लिए, हमें वो बतानी है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे बोला है कि अल्फा प्लस बीटा है जो शून्यक का योग होता है वो शून्यक के गुणनफल के क्या हो सकता है, बराबर भी हो सकता है, ठीक है, बड़ा हो सकता है शून्य के गुणनफल से, या छोटा हो सकता है शून्य के गुणनफल से, या दोनों का जोड़ जीरो हो सकता है। तो आप बताओगे इसमें कौन सी ऑप्शन ठीक होगा, इसमें ऑप्शन नंबर ए ठीक होगा। कि कभी देखा होगा शून्य का जो योग निकालते हो और गुणनफल है वो हमेशा क्या आ जाता है, कई बार बराबर आ जाता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर शायद इसका क्या हो गया, ए ठीक हो गया। आगे निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है, निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है तो वो बताना। मैंने बताया था आपको बहुपद कोई नहीं है, ये सी ऑप्शन हो गया, ठीक है, क्योंकि बटे में है, ऊपर लेके आओगे पावर माइनस की हो जाएगी। अगला ऑप्शन क्या है, ध्यान से देखो, जीरो पॉइंट तीन एक्स, फिर क्या है माइनस का जीरो पॉइंट सैंतीस बराबर जीरो पॉइंट सैंतीस एक्स माइनस जीरो पॉइंट तीन। आप क्या करो इस क्वेश्चन में, एक्स की वैल्यू को एक तरफ और कांस्टेंट वैल्यू एक तरफ, तो ये देखो जीरो पॉइंट तीन एक्स थी आपके पास यहाँ पे, ये प्लस का था इधर लिया है तो क्या हो गया माइनस का जीरो पॉइंट सैंतीस एक्स बराबर में, ये माइनस का जीरो पॉइंट तीन यहाँ पे था, ये माइनस का उधर जाके किसका हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, क्या हो जाएगा प्लस का। सॉरी मैं बता देता हूँ, मैंने यहाँ पे सॉल्यूशन करने लग गया था, अगर आपको दिखाई ना दिया हो तो, ठीक है। तो देखो जीरो पॉइंट सैंतीस माइनस का था, उधर जाके किसका हो जाएगा प्लस का हो जाएगा। अब देखो आप एक्स की वैल्यू को सोल्व करो और कांस्टेंट को सोल्व करो, तो ये प्लस और ये माइनस, प्लस माइनस माइनस होता है, आपको होता है सर जीरो पॉइंट क्या करोगे सैंतीस में से जीरो पॉइंट तीन को क्या करोगे घटाओगे, आगे जीरो लगा दिया, सात का सात जीरो और ये जीरो, मतलब कितना आया जीरो पॉइंट जीरो सात एक्स आ गया, वो भी किसका माइनस का। इधर क्या करना है प्लस माइनस, इधर भी आपको घटाना है, तो इधर आपके पास क्या आ जाएगा देखो जीरो पॉइंट वही आ जाएगा, सैंतीस में से जीरो पॉइंट तीन घटाया तो कितना आया जीरो पॉइंट जीरो सात, लेकिन ये प्लस का आया है, ठीक है। तो ये गुणा में है, उधर जाके क्या हो जाएगा भाग में जाएगा, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो सात बटे में जीरो पॉइंट जीरो सात, लेकिन किसका वो माइनस का था, माइनस निशान है, कैंसिल हो गया, यहाँ पे एक बचा, एक्स का मान कितना है माइनस का एक, ऑप्शन में माइनस एक है तो उनतालीस का क्या हो गया ए ऑप्शन हो गया। आगे देखो क्या कह रहा है चालीसवां क्वेश्चन कि चौसठ के वर्गमूल, चौसठ का वर्गमूल क्या होता है सबको पता है आठ होता है, क्या होता है आठ, ठीक आठ ले लिया। को चौसठ के घनमूल से भाग देने पर, चौसठ का घनमूल क्या होता है चार होता है, भाई चार की पावर तीन करते हो तो जिसकी पावर तीन करी उसी को तो घनमूल बोलते हैं हम, तो चार की तीन करी तो कितना आया चौसठ आया, तो मतलब आपसे कह रहे हैं चौसठ का वर्गमूल तो कितना है आठ, और चौसठ का घनमूल कितना है चार, को भाग देने पर क्या प्राप्त होगा चार कम चार, चार दूनी आठ, दो प्राप्त होगा, ऑप्शन नंबर क्या हो गया बी हो गया। आगे चलो, x की दो प्लस में दो एक्स प्लस में एक के शून्य है, तो आपको इसके शून्य निकालना है, किसके x की दो प्लस में दो एक्स प्लस में एक की शून्य, तो आप इसका फैक्टर कर लीजिए, फैक्टर क्या हो जाएगा x प्लस में x हो जाएगा, प्लस में क्या आ जाएगा x की दो और आगे प्लस वन सेम है, पहले दोनों में से कॉमन और लास्ट के दो में से कॉमन, पहले दो में से x कॉमन आ रहा है, x प्लस वन हो गया, प्लस में आगे क्या है x प्लस में वन है, अब दोनों में से एक इसमें से और एक इसमें से कॉमन क्या आ रहा है, एक्स से प्लस वन कॉमन आ रहा है, तो यहाँ पे क्या बचेगा, एक्स बचेगा, और यहाँ पे क्या बचा, प्लस का वन बचा, बराबर किसके रखते हैं, जीरो के। तो एक बार इसको जीरो के बराबर करोगे तो माइनस एक आ जाएगा, इसको भी जीरो के बराबर करोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस एक आ जाएगा। तो एक्स के मान हमारे पास आगे हैं, वो क्या आगे माइनस एक और माइनस एक, जो ऑप्शन नंबर क्या हो गया हमारा, बी हो गया। अगला जो ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर बयालीस है उस पर आ जाइए। आपको कहा है बहुपद दो माइनस में एक्स की दो प्लस में एक्स की तीन में एक्स की दो का गुणांक बताओ। गुणांक होता है कि उसके आगे गुणा में क्या है, मतलब दो माइनस एक्स की दो प्लस में एक्स की तीन। अगर आपसे एक्स की तीन का गुणांक पूछता तो आप कहते सर आगे कुछ नहीं है तो इसका मतलब एक है तो प्लस का एक। एक्स की दो का पूछा है तो आगे उसके आगे कुछ नहीं है तो इसका मतलब एक है, तो आप क्या बोलोगे उसका गुणांक माइनस एक, तो माइनस एक ऑप्शन में होगा। आप बी ऑप्शन क्या कर लेना, राइट कर लेना। आगे क्या है, x इंटू दो प्लस में तीन एक्स में बहुपद की घात होगी, या मतलब का घात होगा। तो देखो x इंटू दो प्लस में तीन एक्स है ना, अच्छा तो आप पहले आप इसको गुणा तो कर लो, x को दो से किया तो क्या आएगा दो एक्स, और x को आपने तीन से किया तो क्या आ जाएगा तीन एक्स की दो। तो आप मुझे बताओ अधिकतम घात कितनी है, अधिकतम घात कितनी है, दो है। तो आप क्या बोलोगे सर ऑप्शन में कितना आ जाएगा, बहुपद की घात कितनी है, दो है। आगे क्या है, एक द्विघात बहुपद जिसके शून्यक, जिसके शून्यक हमें दे रखे हैं, ध्यान से देखो दो और माइनस छह, तो हमें क्या निकालनी है, द्विघात समीकरण निकालनी है। बस शून्यक दे रखे हैं, योग नहीं दे रखे हैं, ठीक है। कई बार क्या होता है द्विघात बहुपद पूछता है और शून्य का योग होता है और गुणनफल होता है, जिसको हम सीधा सूत्र में रखने के बाद आंसर आ जाता है। लेकिन ये योग नहीं, ये खाली शून्य दे रखे हैं दो और माइनस छह। तो देखो कैसे निकालना है, दो और माइनस छह आपको क्या दे दिए, शून्य दे दिए, ठीक है, एक दो दे दिया और एक माइनस छह दे दिया। तो आप कैसे निकालते हो, आप सिंपल सी बात है, आप निकालते हो एक बार योग करोगे, इन दोनों को जोड़ोगे, तो योग करेंगे तो देखो दो प्लस में माइनस छह करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस प्लस माइनस, तो दो में छह गया तो माइनस का चार, भाई योग कितना आया, माइनस चार आया। अब क्या निकालते हो, गुणनफल निकालते हो, क्या निकालते हो, गुणनफल। गुणनफल होता है दोनों को गुणा करना, दो माइनस छह, तो दो छह कितना हो जाएगा, माइनस का बारह हो गया। तो देखो हमने गुणा भी कर दिया इनका शून्य का और हमने जोड़ भी कर दिया। अब देखो आपके पास सूत्र क्या होता है, x की दो माइनस पहले से होता है, शून्य का योग, शून्य का योग कितना है, माइनस चार है, तो माइनस चार रख दिया, प्लस में शून्य का गुणनफल कितना है, माइनस का बारह है, बराबर जीरो। अच्छा पता लग गया यहाँ पे योग आता है और इंटू में क्या होता है, एक्स होता है और फिर गुणनफल आ जाता है अलग से। तो एक्स की दो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया चार एक्स, प्लस माइनस माइनस हो गया बारह बराबर जीरो। तो देखो ऑप्शन में कौन सा है, एक्स की दो प्लस में चार एक्स माइनस बारह, बी ऑप्शन, तो बी ऑप्शन क्या हो गया हमारा, राइट ऑप्शन हो गया, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है कि बहुपद दे रखा है हमें एक्स की दो, ठीक है, आगे दे रखा है माइनस का पांच एक्स प्लस में छह की शून्य ज्ञात करना, क्या करना है, शून्य, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या करोगे, माइनस पांच एक्स के ऐसे फैक्टर लेने हैं जिनका जोड़ करे तो माइनस पांच आए, गुणा करे तो छह आए, क्योंकि देखो एक छह की छह होता है, मतलब पहले और आखिरी का गुणा करते थे। तो देखो माइनस पांच एक्स के फैक्टर तैयार है, माइनस का तीन एक्स और माइनस का दो एक्स। दोनों को जोड़ोगे तो देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और आपके पास गुणा करोगे तो कितना आएगा, छह ही आएगा, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे क्या है, एक्स की दो सेम ऐसे ही उतार दिया हमने। आगे के आगे हमारे पास प्लस का सिक्स है, प्लस का सिक्स भी हमने सेम उतार दिया। फैक्टर करने के बाद में शुरू के दो में से कॉमन, लास्ट के दो में से कॉमन लेते हैं। शुरू के दो में से कॉमन क्या आ रहा है, एक्स आ रहा है, तो यहाँ पे एक एक्स बचेगा क्योंकि एक्स की दो थी, यहाँ पे माइनस तीन बचेगा। इन दोनों में से कुछ भी एक्स तो कॉमन है नहीं, दो कॉमन आ रहा है और माइनस कॉमन आ रहा है, तो दो कॉमन ले लिया तो यहाँ पे तो एक्स बच गया। अब देखो ब्रैकेट के अंदर माइनस है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे माइनस आएगा क्योंकि माइनस माइनस है प्लस, और टू को थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो ही तो सिक्स आएगा। अब देखो <clears throat> एक पूरा नंबर ये है, एक पूरा नंबर ये है, दोनों के अंदर क्या सेम आ रहा है, एक्स माइनस थ्री सेम आ रहा है, तो एक्स माइनस थ्री मैंने कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे क्या बचेगा फिर एक्स बचेगा, और यहाँ पे क्या बचेगा माइनस का दो बचेगा, is equal to zero. Minus तीन को जीरो के बराबर करोगे तो प्लस का तीन आ जाएगा, और दो को भी करोगे तो भी प्लस का दो आ जाएगा, तो तीन और दो मतलब आपसे पूछा है इसमें शून्य का योग पूछा है, तो इसमें दो शून्य का योग कर दीजिए, फिर जोड़ दीजिए, तीन और दो कितना हो गया फिर पांच हो गया, क्योंकि योग करना है ना, ये तो शून्य का है, योग किया तो कितना है पांच आया। ऑप्शन नंबर क्या हो गया पैंतालीस का डी हो गया है, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस पे। क्वेश्चन नंबर छियालीस क्या है, द्विघात बहुपद एक्स की दो माइनस दो के शून्य के ज्ञात करो। इसके क्या करना है, हमें शून्य के ज्ञात करना है। तो देखो एक्स की दो माइनस में क्या है, दो है ना, उसको जीरो के बराबर किया, माइनस दो उधर जाके किसका हो जाएगा, प्लस का दो हो जाएगा। स्क्वायर को उधर भेजते हैं तो बच्चों क्या होता है, आपको मैंने क्वेश्चन करवा चुका है, ऐसा रूट लग जाता है, लेकिन क्या होता है प्लस माइनस हो जाती है, ठीक है लो। तो एक्स के लिए रूट टू प्लस की और क्या हो जाएगी माइनस का रूट टू। तो ऑप्शन कौन सा हमारा plus root two minus root two, ये ऑप्शन नंबर बी है, कौन सा है बी। तो छियालीस का क्या हो जाएगा बी हो जाएगा, ठीक है। आगे आ जाओ, निम्न में से किस द्विघात बहुपद के शून्यक का योग माइनस तीन और गुणनफल कितना है दो है। तो आपसे पहले ही क्या रखा है, योग कितना है, योग तो होना चाहिए माइनस तीन दे रखा है, और गुणनफल इसने बोल रखा है गुणनफल कितना होना चाहिए, गुणनफल होना चाहिए दो। तो देखो जो हमारे पास द्विघात बहुपद निकालते थे सूत्र क्या होता था, एक्स की दो माइनस में योग इंटू में एक्स प्लस में गुणनफल और बराबर क्या होता है जीरो। तो एक्स की दो माइनस में योग, योग क्या होना चाहिए माइनस तीन, तो माइनस फिर यहाँ पे माइनस तीन रखोगे ब्रैकेट के अंदर बाहर एक्स हो जाएगा, गुणनफल की जगह दो रखोगे बराबर zero, minus minus plus x की दो प्लस में तीन एक्स प्लस में दो बराबर जीरो। देख लो ना कौन सी क्वेश्चन है, तो सैंतालीस का ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। आगे आप अड़तालीस क्वेश्चन पे आ जाओ, कह रहा है यदि पी एक्स बराबर में एक्स की दो माइनस तीन एक्स माइनस चार है तो पी एक्स का एक शून्यक होगा। तो हमें इसका भी क्या निकालना है, शून्यक निकालना है। क्या निकालना है, शून्यक। तो द्विघात बहुपद क्या है आपको अच्छे से पता है, पी एक्स बराबर क्या है हमारे पास, एक्स की दो माइनस में तीन एक्स माइनस चार। तीन एक्स के क्या करने हैं, फैक्टर करने हैं, तो फैक्टर आ गया है माइनस का दो एक्स और माइनस का एक्स, दोनों को गुणा किया गुणा करेंगे तब तो चार आना चाहिए, क्या आना चाहिए? चार। और जोड़ें तो कितना आना चाहिए? तीन आना चाहिए। तो ये फैक्टर गलत है। तो फैक्टर कौन से होंगे? एक्स की दो माइनस में तीन एक्स माइनस चार तो माइनस तीन एक्स के फैक्टर हो गए। माइनस का चार एक्स और प्लस का एक्स। अब सही है, देखो। प्लस माइनस माइनस चार एकम चार चार आ गया माइनस का। दोनों को जोड़ रहे हैं तो माइनस का तीन एक्स आ रहा है। अब बाकी सेम एक्स की दो सेम और माइनस चार सेम। इन दोनों में से कॉमन क्या आ रहा है? एक्स कॉमन आ रहा है तो आपने एक्स कॉमन ले लिया। तो यहाँ पे एक एक्स कॉमन ले लिया तो एक एक्स तो बचेगा माइनस का चार। प्लस में यहाँ से कुछ भी कॉमन नहीं तो एक्स माइनस चार सेम एज इट इज़. अब देखो एक पूरी संख्या ये, एक पूरी संख्या ये है, दोनों के अंदर एक्स माइनस चार आपने क्या ले लिया? कॉमन ले लिया। तो यहाँ से एक्स माइनस चार लिया तो एक्स बचेगा, प्लस में यहाँ से कॉमन लिया तो प्लस का एक बचेगा, बराबर किसके? ज़ीरो के। तो माइनस चार को ज़ीरो के बराबर करोगे तो क्या आ जाएगा? प्लस का चार। और प्लस वन को करोगे तो क्या आ जाएगा? माइनस का वन आ जाएगा। तो देखो हमारे पास बच्चों आंसर में पूछा है कि एक शून्य क्या होगा? चार और माइनस एक। आप देखो चार है ऑप्शन में तो चार हमने क्या कर दिया? टिक कर दिया। आगे देखो यदि बहुपद बहुपद रखी हमें x की दो माइनस में तीन एक्स माइनस चार, ये रखिए, ठीक है, आप देख सकते हो। सॉरी एक्स ये नहीं है, ये तो हमने कर लिया, ठीक है। फोर्टी नाइन क्वेश्चन कर रहे हैं। फोर्टी नाइन क्या है? यदि बहुपद पी एक्स बराबर एक्स की दो माइनस दो एक्स माइनस छह के शून्य का अल्फा बीटा है तो अल्फा बीटा का मान क्या होगा? मतलब हमें क्या कह रहे हैं? शून्य का गुणनफल निकालना है। गुणनफल, अब ये समझ जाओ ना कि भी अल्फा बीटा इसके दो शून्य बता रखे हैं, बता रखे हैं और कह रहा है अल्फा बीटा निकालो। अल्फा बीटा मतलब मन, दोनों मल्टीप्लाई में है ना, तो इसका मतलब गुणनफल निकाल रहा है। गुणनफल क्या होता है? सी अपॉन ए। तो आप देखो सी अपॉन ए क्या होता है हमारे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आ जाओ। तो देखो एक्स की दो के आगे गुणा में होता है वो एक होता है, तो यहाँ पे एक्स के दो के आगे के गुणा में एक है तो एक का मान कितना हो गया? एक हो गया। बी का मान कितना है? माइनस दो है। सी का मान कितना है? माइनस का छह है। तो आपका जो अल्फा बीटा निकालना सी अपॉन ए होता है, जो क्या होता है? माइनस का छह अपॉन एक, तो माइनस छह आंसर होना चाहिए। मतलब उनचास का क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। पचासवीं क्वेश्चन पे आ जाओ। यदि बहुपद x की दो plus a x minus b के मूल बराबर हो परंतु विपरीत चिन्ह हो, क्या हो? विपरीत चिन्ह, ठीक है, तो विपरीत चिन्ह हो, ठीक है, मान लिया, तो ए का मान होगा, तो आपको ए का मान निकालना है। तो देखो आपको बहुपद क्या दे रखी है, एक्स की दो प्लस में ए एक्स माइनस बी के मूल बराबर हो, तो मूल बराबर मैंने एक क्वेश्चन ऐसा भी कर लिया, ठीक है, तो मूल बराबर मैंने मान लिया एक अल्फा है तो दूसरा क्या भी अल्फा ही हो जाएगा, लेकिन देखो एक प्लस का है तो एक माइनस का है ना, विपरीत चिन्ह हो, तो एक का मान निकाल लो, तो एक का मान मैंने ऐसे निकाल चुका, क्या आया था? जीरो आंसर आया था उसका, ठीक है, तो इसका पचास का भी क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। तो आपको कैसे निकालना है बता रहा हूँ, दोनों का जोड़ कर देना, अल्फा और क्योंकि योग निकालते दोनों का जोड़ करेंगे, प्लस माइनस माइनस आएगा, माइनस का अल्फा बराबर जीरो, तो मतलब योग हमारे पास कितना आ गया? जीरो आ गया। और योग होता क्या एक्चुअली में? एक्चुअली में होता है माइनस का बी अपॉन ए होता है योग। तो देखो बी, बी क्या होता है जो हमारे यहाँ पे होता है गुणा में, हमारा ए तो ये है, बी ये है, सी ये होता है, तो हमारा बी क्या है? माइनस, मतलब ए आ रहा है तो माइनस का ए, और ए कितना है? एक है, अपॉन एक बराबर जीरो। तो देखो ये उधर जाके क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? जीरो आ जाएगी, ठीक है, ये जीरो हो गया। अब माइनस जरूर थोड़ी लगाना, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई? जीरो आ गई है, तो आप क्या कहोगे सर? जीरो। इक्यावन में चलोगे तो इक्यावन क्या है, यदि बहुपद x की दो माइनस नौ एक्स प्लस ए ये आपने कर लिया होगा। का मूलों का गुणनफल आठ है तो एक का मान ज्ञात करो। सेम ऐसा क्वेश्चन हमने पहले कर चुके तो इक्यावन का ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा? सी हो जाएगा मतलब आठ हो जाएगा। पीछे देखोगे, ध्यान देके याद करो, x की दो माइनस नौ एक्स प्लस में ए के मूल्यों का गुणनफल आठ दे रखा था तो एक का मान कितना आया था? आठ आया था। क्वेश्चन नंबर बावन आ जाओ, द्विघात बहुपद, x की दो प्लस तीन एक्स प्लस दो के शून्यक होंगे। आपको किसके शून्यक निकालना है? X की दो, x की दो प्लस में तीन एक्स प्लस में दो के शून्यक। फैक्टर बना लो इसके झटदे से, क्या हो जाएगा? दो एक्स प्लस में एक्स, दोनों को जोड़ा तीन एक्स आता है, दोनों को गुणा करेंगे दो एक कम दो दो आता है, प्लस में दो और आगे क्या एक्स की दो, दोनों के अंदर कॉमन क्या आ जाएगा? एक्स, तो एक्स प्लस में कितना बचेगा? दो। यहाँ से कुछ कॉमन नहीं है तो ब्रैकेट में सेम ऐसे एक्स प्लस में दो, एक पूरी संख्या की एक पूरी संख्या की, दोनों के अंदर कॉमन आ रहा है एक्स प्लस में दो, यहाँ पे बचेगा कॉमन लेने के बाद एक्स प्लस में यहाँ पे बचेगा प्लस का एक बराबर जीरो करते हैं, प्लस दो को जीरो के बराबर करो तो यहाँ पे एक्स तो कितना आ जाएगा? माइनस का दो, इसको जीरो के बराबर करो तो क्या जाएगा? एक्स माइनस वन, तो देखो माइनस वन और माइनस दो क्या है इसका आंसर है, तो आप ऑप्शन नंबर कौन सा बोलोगे? ए बोलोगे, बावन का ए हो गया। अब तिरपन क्वेश्चन पे आ जाओ। तिरपन क्वेश्चन आपको क्या दे रखा है, यदि x बराबर एक है तो समीकरण कह रहा है x की दो प्लस x प्लस में एक बराबर जीरो, बी एक्स की दो प्लस बी एक्स प्लस तीन बराबर जीरो, तो के मूल है ए बी बराबर, तो उनके मूल बताने हैं, तो इसका आंसर जो आपका होगा वो हो जाएगा सी, मतलब तीन। ठीक है, अब कैसे निकालना है मैं आपको बता देता हूँ। आपको शून्य का गुणनफल ही निकालना है और वो भी देखो x की जगह आपको एक रखना है, तो आप x की जगह एक रख दोगे समीकरण के अंदर, यहाँ पे एक एक, तो आपको पता है आपको एक का मान कितना आ जाएगा, माइनस का दो आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एक का मान माइनस दो। ठीक है, अगर आप x का मान वहां पे रखोगे तो ध्यान से देखो, ये b हो गया, b हो गया ना, प्लस में ये भी x का मान एक रखोगे तो b और b कितना हो गया, दो b हो गया, और b प्लस का तीन उधर जाके किसका हो जाएगा, माइनस का तीन हो जाएगा। तो b बराबर बताओ क्या हो जाएगा, माइनस का तीन बटे दो हो जाएगा। तो लेकिन हमें तो दोनों का गुणा करना था, ए बी का गुणा करना था, तो देखो ए तो क्या है, माइनस का दो है, और वो क्या है, माइनस का तीन बटे दो है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, दो से दो कैंसिल, आंसर कितना आ गया, तीन आ गया। तो बताओ आया नहीं आया तीन? दोबारा बता रहा हूँ, आप x का मान एक यहाँ पे रख दो, ए का मान आ जाएगा, ए का मान कितना है माइनस दो, एक्स का मान यहाँ पे रखा तो बी का मान कितना आ जाएगा माइनस का तीन बटे दो, दोनों को गुणा करना है, गुणा कर दिया, तीन आ गया आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौवन है, यदि बहुपद x की दो plus x sorry minus x plus one के शून्यक अल्फा बीटा हो तो एक बटे अल्फा प्लस एक बटे बीटा का मान क्या होगा। बेटा ऐसा क्वेश्चन हमने कर लिया, आपको मैंने बताया था एक बटे अल्फा प्लस में एक बटे बीटा को मैं किस तरीके से लिख सकता हूँ, मैंने आपको बता दिया था अल्फा प्लस में बीटा अपॉन में अल्फा बीटा, याद होगा कुछ? ठीक है, तो देखो अब ध्यान से देखना, हमें क्या करना है, अल्फा प्लस बीटा मतलब यहाँ पे शून्य का योग करना है। शून्य का योग क्या होता है, माइनस का बी अपॉन ए, और शून्य अपॉन में नीचे गुणनफल है तो सी अपॉन ए, ए से तो ए कैंसिल हो गया, लेकिन एक्चुअली हम लिख देते हैं आज बी अपॉन ए, शून्य का वो निकालो, तो ए का मान यहाँ पे कितना है, ए का मान यहाँ पे कितना है एक है, बी का मान यहाँ पे कितना है माइनस एक है, सी का मान यहाँ पे कितना है एक है। तो देखो आप क्या आपको निकालना है शून्य का योग, तो माइनस का बी अपॉन ए मतलब एक अपॉन एक, ठीक है, और वही गुणनफल निकालेंगे तो गुणनफल कितना आएगा आपको अच्छे से पता है, वो भी ये योग है और गुणनफल आएगा सी अपॉन ए मतलब एक बटे एक। तो आपको अच्छे से पता है अगर माइनस एक बटे एक को और एक बटे एक की क्या करोगे, बटे में करोगे तो आंसर कितना आएगा, माइनस एक ही आएगा। तो ऑप्शन क्या है, माइनस एक चौवन का ए हो जाएगा। चौवन का ए हमारा क्या आएगा, इसका राइट आंसर। लेकिन हाँ रुको, राइट आंसर कैसे हो सकता है, क्योंकि हम फॉर्मूला करते हैं तो उसमें तो माइनस पहले से होता है, ठीक है, और हम ये हमारा जो आंसर आया वो क्या है, माइनस का एक आया होगा, आया ना माइनस एक, क्योंकि माइनस एक दे रखा है ना तो माइनस माइनस प्लस नहीं होगा तो प्लस एक आएगा, सॉरी चौवन का क्या आ जाएगा, बी हो जाएगा। कहोगे दोबारा साथ दोबारा समझाओ भाई, देखो बी की वैल्यू माइनस एक है ना, तो हमें तो माइनस बी अपॉन ए करना है, तो माइनस माइनस प्लस नहीं हो जाएगा, मतलब बी की वैल्यू माइनस एक यहाँ पे रखो तो माइनस पहले से माइनस एक रख दिया, माइनस माइनस प्लस, तो प्लस का एक आंसर आ जाएगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो बच्चों ये हमारे क्या थे, सेकंड चैप्टर के ऑप्शनल क्वेश्चन थे। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ को शेयर कीजिए। हम नहीं चाहते हमारे जितने भी बच्चे हरियाणा बोर्ड से जुड़े हुए हैं वो ऑप्शनल क्वेश्चन उनके गलत हों या उनसे वंचित रहें। तो हर चैप्टर वाइज आपके पास वीडियो दूसरे दिन वीडियो आ रही है, तो आप प्लीज़ वीडियोज़ को देखो, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ऐसे प्यार बनाए रखें आपके सर पे। Bye, take care.